जिला कुल्लू के रहने वाला आठ वर्षीय मासूम आयुष्मान शर्मा पिछले तीन सालों से कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है और ज़िंदगी व मौत के बीच जूझ रहा है। आयुष्मान के इलाज के लिए महँगे इंजेक्शन टर्की से आने हैं, जबकि बोन मैरो ट्रांसप्लांट भी होना है और इस सब पर करीब 50 लाख रुपए का खर्चा आना है। पीजीआई चंडीगढ़ में उपचाराधीन आयुष्मान के परिजन बेटे के जीवन को बचाने के लिए इतनी भारी भरकम जुटाने में असमर्थ हैं और अब पीड़ित व परेशान परिवार लोगों से सहयोग मांग रहा है ताकि उनके मासूम बेटी की ज़िंदगी बच जाए। आयुष्मान के पिता प्रदीप शर्मा ने बताया कि उनका बेटा पिछले तीन सालों से कैंसर से पीड़ित है, जिसका इलाज पीजीआई चंडीगढ़ में चल रहा है। उन्होंने कहा कि डॉक्टरों ने जो इंजेक्शन लगाने की सलाह दी है, वह टर्की से लाए जाएँगे। इसके अलावा बेटे का बोन मैरो ट्रांसप्लांट होना है और इन सब पर करीब 50 लाख रुपए का खर्चा आएगा। उन्होंने कहा कि इतना पैसा मैनेज करना उनके लिए बहुत ही मुश्किल है। प्रदीप शर्मा ने अपना गूगल पे नंबर नौ चार एक आठ एक शून्य दो पाँच दो चार शेयर करते हुए बेटे के इलाज के लिए लोगों से अधिक से अधिक सहयोग की अपील की है।
मेरा बेटा पिछले तीन साल से कैंसर से पीड़ित है, जिसका इलाज चंडीगढ़ पीजीआई में चल रहा है। डॉक्टरों ने कुछ इंजेक्शन की सलाह दी है, जो टर्की से लाए जाएँगे और उसी के साथ बोन मेरो ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांट की सलाह दी है, जिसका खर्चा लगभग पचास लाख रुपए बता रहे हैं। मैं एक मध्यम वर्गीय परिवार से हूँ और इतना पैसा मेरे लिए मैनेज करना बहुत मुश्किल है। अतः आप लोगों से निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा मुझे डोनेट करें और जितना हो सके उतना शेयर करें। इस पुनीत कार्य के लिए मैं सदा आप लोगों का आभारी हूँ।
जिला कुल्लू के रहने वाला आठ वर्षीय मासूम आयुष्मान शर्मा पिछले तीन सालों से कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है और ज़िंदगी व मौत के बीच जूझ रहा है। आयुष्मान के इलाज के लिए महँगे इंजेक्शन टर्की से आने हैं, जबकि बोन मैरो ट्रांसप्लांट भी होना है और इस सब पर करीब 50 लाख रुपए का खर्चा आना है। पीजीआई चंडीगढ़ में उपचाराधीन आयुष्मान के परिजन बेटे के जीवन को बचाने के लिए इतनी भारी भरकम जुटाने में असमर्थ हैं और अब पीड़ित व परेशान परिवार लोगों से सहयोग मांग रहा है ताकि उनके मासूम बेटी की ज़िंदगी बच जाए। आयुष्मान के पिता प्रदीप शर्मा ने बताया कि उनका बेटा पिछले तीन सालों से कैंसर से पीड़ित है, जिसका इलाज पीजीआई चंडीगढ़ में चल रहा है।
उन्होंने कहा कि डॉक्टरों ने जो इंजेक्शन लगाने की सलाह दी है, वह टर्की से लाए जाएँगे। इसके अलावा बेटे का बोन मैरो ट्रांसप्लांट होना है और इन सब पर करीब 50 लाख रुपए का खर्चा आएगा। उन्होंने कहा कि इतना पैसा मैनेज करना उनके लिए बहुत ही मुश्किल है। प्रदीप शर्मा ने अपना गूगल पे नंबर नौ चार एक आठ एक शून्य दो पाँच दो चार शेयर करते हुए बेटे के इलाज के लिए लोगों से अधिक से अधिक सहयोग की अपील की है। Desk report Solan.